Hey guys, welcome back to style by Mahak. आज हम बनाना सीखेंगे एक ब्यूटीफुल Sleeve Design. तो उसके लिए हमने स्लीव की Cutting कर ली है और मैं आपको एक स्लीव रेडी करके दिखाऊंगी। शोल्डर मैंने लिया है नौ इंच का और हमें तैयार रखना है इसको आठ इंच पर। आप ब्लाउज़ में भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं इजीली। और इसकी लेंथ मैंने रखी है फोर्टीन इंच। आप इसको लॉन्ग भी कर सकते हैं और इसे तैयार हमें डबल फोल्ड करके रखना है बारह इंच पर। और डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने स्ट्रिप ले ली है, इसकी विड्थ मैंने ली है चार इंच। अब हम इसको डबल फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें सिलाई लगा लेनी है और स्लीव में भी हमें डबल फोल्ड कर लेना है बॉटम को। तो अब हम Stitching कर लेते हैं। तो पहले स्ट्रिप को डबल फोल्ड कर लेंगे हम। ये देखिए, इस तरीके से स्ट्रिप को हमें डबल फोल्ड करके पूरे में सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम इसको सीधी साइड की तरफ टर्न कर लेंगे। तो आप किसी भी चीज़ की हेल्प से इसको सीधी साइड इजीली टर्न कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम टर्न कर लेंगे। टर्न करने के बाद हम इस पर आयरन कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने आयरन कर लिया है। तो स्लीव का बॉटम हमने पहले ही डबल फोल्ड कर लिया था। तो ये देखिए, और इस तरीके से मैंने सेंटर पर इसके आयरन कर लिया था। अब हमें आयरन वाले निशान पर रखते हुए स्ट्रिप की पहले एक बार Stitching ऊपर की साइड लगा लेनी है इस तरीके से। ये देखिए, इस तरीके से पहले ऊपर की साइड हम एक बार Stitching कर लेंगे और इसके बाद हम एक इंच पर मार्क लगाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम एक इंच पर मार्क लगाएंगे जहाँ से हमने Stitching की थी वहाँ से, और इस तरीके से मार्क लगाकर हम इस पर भी एक बार Stitching लगा लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें इसको स्टिच कर लेना है। और इसके बाद हम तीन इंच पर मार्क लगाएंगे, जहाँ से हमने लास्ट स्टिच किया है वहाँ से हम तीन इंच पर मार्क लगाएंगे और इस तरीके से ऊपर की साइड रखते हुए हम Stitching लगा लेंगे। और ये ध्यान रखें फ्रेंड्स, पीछे की जो साइड हमारी स्ट्रिप है उस पर सिलाई नहीं आनी चाहिए। तो हम आगे की तरफ सिलाई लगाएंगे बिल्कुल बॉर्डर की साइड। अब हम यहाँ से भी एक इंच पर मार्क लगाएंगे और फिर उसको स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से।
और इसके बाद फिर हम वही करेंगे कि तीन इंच पर निशान लगाने के बाद उसको ऊपर की तरफ रखते हुए कपड़े के किनारे पर हम Stitching करेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ताकि ऊपर की तरफ जो स्ट्रिप है उस पर सिलाई ना लगे। और फ्रेंड्स आगे भी हमें सेम पहले की तरह करना है। पहले हम एक इंच पर मार्क लगाएंगे और फिर उस पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। एंड then उसके बाद हम तीन इंच पर मार्क लगाएंगे और उसको ऊपर की साइड रखते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। और ऐसे ही हमें पूरी स्लीव में डिज़ाइन बना लेना है, सेम प्रोसेस दोहराते हुए। इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे इस पर भी। तो इस तरीके से हमें पूरी स्लीव में डिज़ाइन बनाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूरी स्लीव में मैंने डिज़ाइन बना लिया था नीचे के साइड तक। अब हम इस पर सुई धागे की हेल्प से Stitching करेंगे। तो ये देखिए जो हमारी स्ट्रिप है उसको सेंटर की साइड रखते हुए हम नीचे के साइड से इस पर सिलाई लगाएंगे। और ये दो तीन बार टाँके लगा देना फ्रेंड्स, ताकि ये दोबारा टूटे ना। एंड then उसके बाद हम ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। दो साइड पकड़ते हुए हम कॉर्नर की इस तरीके से टाँका लगा देंगे और उसके बाद हम ये मोती लगा देंगे बीच में। इस तरीके से हम सिलाई लगा देंगे और ऐसे ही हमें दूसरी साइड भी लगानी है सिलाई। स्ट्रिप को सेंटर से मिलाते हुए हम नीचे के साइड से सुई धागे की हेल्प से इसको टाँका लगा देंगे इस तरीके से। एंड then उसके बाद हम इसके दोनों साइड के कॉर्नर को बीच की तरफ रखते हुए दोनों पर टाँका लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और इसके बाद हमें मोती अटैच कर देना है। और इसी तरह से फ्रेंड्स हमें ऊपर के साइड पूरी स्लीव में डिज़ाइन बना लेना है सेम प्रोसेस से। तो ये देखिए हमने डिज़ाइन बना लिया है। तो ये आप देख सकते हैं ये कितना सुंदर लग रहा है। और स्लीव रेडी करने के बाद तो ये और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा था। आप इसको ब्लाउज़ में भी बना सकते हैं और कुर्ती की स्लीव में भी बना सकते हैं और टॉप में भी बना सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.